नमस्कार दोस्तों, India ab bolega में आपका स्वागत है। Jaunpur दीवानी अधिवक्ता संघ के चुनाव में शुक्रवार को गहमा गहमी के बीच मतदान व मतगणना संपन्न हुआ। अध्यक्ष पद पर जितेंद्र उपाध्याय व मंत्री पद पर अनिल कुमार सिंह निर्वाचित हुए। चुनाव परिणाम की घोषणा होते ही समर्थकों ने विजयी प्रत्याशियों को जीत की बधाइयाँ दी। सुबह नौ बजे से शुरू हुए मतदान को लेकर पूरे दिन गहमा गहमी बनी रही। दीवानी परिसर में फोर्स तैनात की गई थी। कुल पंद्रह पदों पर चुनाव के लिए आठ बूथ बनाए गए थे। मतदाताओं को परिचय पत्र दिखाने के बाद ही मतदान की अनुमति दी गई। लंच के पहले तक 40 फीसद से अधिक वोट पड़ चुके थे। इसके बाद मतदान की गति में तेजी आई। कुल 2224 मतदाताओं ने अपने मताधिकार का प्रयोग किया। शाम चार बजे के बाद मतों की गिनती शुरू हुई। एक एक चक्र की गिनती के बाद अंतर घटने बढ़ने को लेकर प्रत्याशियों की भी धड़कनें बढ़ती रही। अध्यक्ष पद पर तीन प्रत्याशी मैदान में थे। इसमें सर्वाधिक 806 वोट पाकर जितेंद्र नाथ उपाध्याय अध्यक्ष निर्वाचित हुए। उनके प्रतिद्वंदी सुभाष चंद्र यादव को सात सौ सत्तावन मत प्राप्त हुए। उपाध्यक्ष के दो पद पर अरुण कुमार सिन्हा को आठ सौ तिरासी मत एवं नरेंद्र बहादुर सिंह को सात सौ बासठ मत प्राप्त हुए और यह विजयी हुए। मंत्री पद पर अनिल कुमार सिंह को चार सौ छियानवे मत मिले। उन्होंने अपने निकटतम प्रतिद्वंदी रण बहादुर यादव को तिरसठ मतों से हराया। रण बहादुर यादव को 433 वोट मिले। संयुक्त मंत्री पद पर राजकुमार यादव को अट्ठानवे मतों से विजयी हुए। उन्हें 630 मत तथा उनके निकटतम प्रतिद्वंदी उस्मान अली को 532 वोट मिले। उपमंत्री के दो पद पर रीता सरोज को नौ सौ बयासी मत व विनय कुमार उपाध्याय को आठ सौ बानवे मत पाकर विजयी हुए। लेखा निरीक्षक पद पर अतुल कुमार श्रीवास्तव को एक हजार बानवे मत मिला और वह विजयी बने। मुख्य चुनाव अधिकारी आरपी सिंह ने मतगणना के बाद परिणाम की घोषणा की। विजेता प्रत्याशियों के समर्थकों ने फूल माला से लादकर जीत का जश्न मनाया और बधाई भी दी।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन की घंटी ज़रूर दबाइए।